किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष खास जानकारी के साथ। और आज की वीडियो खास करके वैसे हमारे किसान भाई हैं जो मुर्गी पालन, बकरी पालन या तो फिर डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं और खास करके शहर में बकरी पालन या मुर्गी पालन या तो फिर डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं, उनके पास सबसे बड़ी परेशानी यही होती है भाई कि हम फीड कॉस्ट को कंट्रोल में कैसे लाएं, कम खर्च में मुर्गी पालन या तो बकरी पालन या तो फिर डेयरी फार्मिंग कैसे कर सकें। तो एक बेहतर उपाय, एक आधुनिक उपाय आज की वीडियो में आपको बताई जाएगी कि कैसे आप एक छोटे से जगह में हरा चारा का उत्पादन कर सकते हैं। हरा चारा आपको भी मालूम होगा कि भाई कि जितना अगर हरा चारा बेहतर मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में अपने जानवरों को देंगे तो फीड कॉस्ट काफ़ी कंट्रोल में रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अगर हरा चारा देते हैं तो आपके पशु निरोग भी रहेंगे, उसकी उत्पादन क्षमता भी बढ़ सकती है। तो कैसे एक छोटे से जगह पर आप एक, कैसे एक, एक रूम में आप चारा का उत्पादन कर सकते हैं, किस तकनीक के तहत ये फार्मिंग होती है, कंप्लीट जानकारी आपको आज की वीडियो में दिखाई जाएगी, समझाई जाएगी, बताई जाएगी। तो बने रहेगा इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए तो शुरू करते हैं। सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी स्वागत है सर।
आप अपना नाम और आप अपनी कंपनी का कंप्लीट पता हमारे किसान भाई को बताइए।
मेरा नाम कौशिक कुमार हुआ, मैं Agro Kisan कंपनी के तरफ से हूँ। मेरे कंपनी का legal name Krishi Samriddhi solution private limited है और 5th floor B block Mauryalok Patna मेरा फुल एड्रेस हुआ।
अच्छा अच्छा, यानी कि पटना में आपकी कंपनी है ना?
हाँ, पटना मौर्य लोक में है कंपनी।
तो आपकी कंपनी कहाँ कहाँ सर्विसेज देती है?
हमारी कंपनी पूरी ऑल ओवर इंडिया में अभी सर्विस दे रही है।
हर जगह?
हाँ, हर जगह।
कौशिक सर, आपने बताया कि हाइड्रोपोनिक चारा काफ़ी लाभप्रद है, काफ़ी बेहतर बेनिफिशियल साबित हो सकता है हमारे किसान भाइयों के लिए। तो साबित करके कौशिक सर आप बताइए हमारे किसान भाइयों को।
इसका जो कॉस्ट पड़ता है दो से तीन रुपये पर केजी पड़ता है। और जो हमारे किसान भाई जो फीड्स खिलाते हैं उसमें अगर वो ट्वेंटी परसेंट भी कम करते हैं, मान लीजिए कि पचास से साठ रुपया भी वो कम करते हैं और जो ये हमारे चारे का इस्तेमाल करते हैं तो उनको तीस रुपये का वहाँ पे प्रॉफिट होता है और बचत हो जाता है।
बचत हो ज़्यादा हो जाता है।
और, और जो है दूध का भी इंक्रीमेंट बढ़ता है, एक से तीन केजी दूध भी इंक्रीमेंट करता है। अगर हाँ, अगर एक केजी भी दूध इंक्रीमेंट होता है कम से कम, तो आपका पचास रुपया वहाँ प्रॉफिट होता है।
इतना में ही एक से तीन के जी दूध बढ़ जाएगा कम से कम, और तीस रुपया उधर बचा,
तीस रुपया आपका उधर बच जाता है, तो अस्सी रुपया आपका बचत हो रहा है।
तो जो रेगुलर फीड हमारे किसान भाई खिला रहे हैं तो उसमें भी अगर ये चारा का इस्तेमाल करते हैं तो अस्सी रुपया तक की बचत प्रति जानवर हो सकता है।
अस्सी रुपया हाँ हो जाता है। अगर पाँच गाय पाँच जानवर का भी वो खिलाते हैं तो आपको आठ चार चार सौ रुपया डेली आपका प्रॉफिट हो रहा है। वो हो जाता है।
बारह हजार एक्स्ट्रा कमाई कर सकते हैं अगर पांच गैया उनके पास हो तो।
हाँ, बारह हज़ार एक, हाँ, अगर पाँच गाय का वो करते हैं तो वो बारह हज़ार रुपया मंथली में कमा सकते हैं।
आपने बताया कि एक छोटे से रूम में हमारे किसान भाई हरा चारा का उत्पादन कर सकते हैं, ये कैसे संभव है भैया?
ये संभव है क्योंकि आज के समय में जो है हरा चारा मिलना बहुत ही मुश्किल हो गया है किसान भाइयों के लिए। तो आज हम लोग ये एक नया सेटअप लेकर आए हैं हाइड्रोपोनिक सेटअप के द्वारा कि किसान भाइयों हरा चारा आप आसानी से मतलब कि अपने ही डेयरी फार्म में मतलब इस यूज़ कर सकते हैं इसको।
यानी कि
बहुत ही बहुत ही कम, मतलब कि ये बहुत ही कम स्पेस में बस चार से पाँच फीट के एरिया में ही ये चालीस से पचास के जी पर डे प्रोडक्शन कर सकते हैं किसान भाई हमारे।
कौशिक जी, अगर बात करें एक छोटे किसान की, अगर उनके पास दो तीन गैया हो या तो फिर एक दो दस पंद्रह की संख्या में बकरी हो, तो अगर दस बकरी की बात अगर कर लेते हैं, दो गाय की बात करें, तो ये जो सेटअप है ये पर्याप्त है या इससे बड़ा लगाना पड़ेगा?
नहीं, ये पर्याप्त है। इससे बड़ा भी आप सेटअप लगा सकते हैं, तो ये पर्याप्त है, मतलब तीन से चार कैटल के लिए ये पर्याप्त है। हाइड्रोपोनिक सिस्टम ये ऐसा सिस्टम है सर कि ये बिना मिट्टी और बिना किसी खाद्य पदार्थ के ये हरा चारा बहुत ही कम पानी में हमारे किसान भाइयों अपने डेयरी फार्म में ही बस चार से पाँच फीट के एरिया में उगा सकते हैं।
यानी कि जिन भाई के पास ज़मीन नहीं है या ज़मीन का अभाव है या शहर में अगर डेयरी फार्मिंग कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जो गैया गैया का पालन आज शहर में हो रहा है, पूरे जीवन में उनको हरा चारा नसीब नहीं होता, लेकिन इस पद्धति को हमारे किसान भाई या जो खटाल के मालिक है अगर अपनाते हैं तो अपने गाय को हरा चारा दे सकते हैं।
हाँ, बहुत आसानी से, हाँ, बहुत आसानी से उसको दे सकते हैं, सालों भर डेली इसको दे सकते हैं।
तो सर आसानी से दे सकते हैं, सालों भर दे सकते हैं आपने कहा, तो हरा चारा आप दे ही रहे हैं तो फिर इसमें अनाज की मात्रा देनी पड़ेगी नहीं उन लोगों को?
नहीं सर, अनाज की मात्रा में जैसे कि आपको अनाज की मात्रा बीस परसेंट आप पहले से जो भी अनाज सूखा चारा उनको खिला रहे हैं गाय और अपने जानवरों को, उसमें बीस परसेंट आप कटौती कर दीजिए और उसके बाद इसमें आप हम ये ये जो चारा है वो एक के जी चारा आप एक के जी मतलब मक्का से दस के जी चारा का प्रोडक्शन है यहाँ पर।
यानी कि जो किसान भाई अपने जानवरों को अनाज देते हैं तो अनाज की मात्रा जो देते हैं उसमें वो कटौती कर करके और और 20 परसेंट कटौती कर रहे हैं, जो अनाज वहाँ देते हैं उसी अनाज को यहाँ पर हाइड्रोपोनिक के माध्यम से उसको हरा चारा में कन्वर्ट करके उनको दे सकते हैं, तो सस्ता भी पड़ेगा।
हाँ, बीस परसेंट दे सकते हैं। हाँ, सस्ता भी पड़ेगा।
तो आपने बताया सर कि एक के जी मक्का से आप आठ किलो या दस किलो चारा उत्पादन हो सकता है, तो सर ये कितना दिन का ये समय लगता है? या जो हमारे भाई अभी देख रहे हैं ये ये मक्का, ये जो मक्का का पेड़ है ये कितने दिन का है?
ये आठ दिन का है।
यानी कि आठ दिन समय लगेगा इसमें,
हाँ, आठ दिन में इसको आप गाय को दे सकते हैं, खिला सकते हैं।
आठ दिन में गाय को खिला सकते।
आठ दिन में प्रॉपर ये तैयार हो चुका है पूरा खाने के लिए जानवरों को।
तो एक साइकिल बनाना होगा ना कि शुरू में कैसे किस तरह का सीड इसमें चाहिए, क्योंकि सीड की गुणवत्ता भी काफ़ी बढ़िया होनी चाहिए तभी तो ये अंकुरित होगा। तो सीड की गुणवत्ता कैसी होनी चाहिए, शुरुआत में उसको कैसे इसमें डालना होगा, अंकुरित करके डालना होगा कि ऐसे ही डालना होगा, उसके बाद फिर इसे फॉगिंग सिस्टम कैसा क्या है, वो पूरी व्यवस्था सबसे पहले हमारे भाई को बताइए।
हाँ, बता रहे, सीड की गुणवत्ता ये होनी चाहिए कि सीड जो है कहीं से भी सड़ा गला नहीं होना चाहिए। इसका प्रोसेस ये है कि पहले सबसे पहले मक्का को 18 से 20 घंटे के लिए आपको पानी में भिगो कर रख देना है। उसके बाद 20 घंटे के बाद इसको एक जूट के बोरे में 48 मतलब 40 घंटे के लिए इसको रख देना है अंकुरित होने के लिए। उसके बाद आपको 40 घंटे के बाद हर ट्रे में सवा से डेढ़ के जी मक्का आपको बस डाल देना है।
फैला देना है।
फैला देना है। उसके बाद आपका कोई काम नहीं है इसमें, बस ये ऑटोमेटिकली पूरी पूरी सिस्टम ये ऑटोमेटिक है।
ये जो फॉगिंग लगा हुआ है सर, फॉग हो गया है तो ये हमेशा फॉग होता रहता है कि इसमें इसका भी टाइमिंग होता होगा सर?
नहीं, इसका टाइमिंग होता है हर दो घंटे में ये तीस से चालीस सेकंड के लिए मतलब फॉगर स्टार्ट होता है वो अपना, और फिर दो घंटे के बाद फिर स्टॉप हो जाएगा, दो घंटे के बाद फिर चालू हो जाएगा।
तो इस प्रक्रिया के लिए धूप आवश्यक है या फिर किसी रूम में भी, हवादार रूम में भी इसका इसका उत्पादन हो सकता है?
नहीं, इस प्रक्रिया के लिए धूप की आवश्यकता नहीं है, ये किसी रूम में भी ये सेटअप आप लगा सकते हैं।
तो सर ये बताइए, आपने तो बहुत सारी जानकारी दी इस मैटर पर, तो जो भाई हमारे इस सेटअप को लेकर आएंगे तो कौन कौन सी सावधानी उनको रखनी होगी?
सावधानी ये रखनी है कि सीड्स की जो गुणवत्ता होनी चाहिए वो बेस्ट होनी चाहिए इसमें।
यानी कि गुणवत्ता सीड की बेहतर रखें।
हाँ, बेहतर होनी चाहिए। और जो हम लोग जहाँ भी सेटअप लगाएंगे वहाँ साफ़ सफाई थोड़ा सा होना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। और पानी का भी जो क्वालिटी भी उसको भी हम लोग चेंज करते रहें थोड़ा सा समय समय पर।
हम रोज़ चेंज करते रहे, रोज़ चेंज करते रहे हैं।
हाँ हाँ, रोज़ चेंज करते रहे समय समय पर।
तो सर आप यहाँ पर दिखा रहे हैं हमारे किसान बंधुओं को मक्का का उत्पादन, तो सिर्फ मक्का का ही इसमें उत्पादन हो सकता है कि और भी कोई अनाज का उत्पादन हो सकता है?
नहीं, मक्का के साथ साथ गेहूं का भी उत्पादन हो सकता है।
अच्छा अच्छा,
हम लोग ज़्यादा मात्रा में मक्का का ही करते हैं, ऐसे गेहूं भी करते हैं।
तो मक्का का बेहतर होता है।
हाँ, मक्का का ज़्यादा बेहतर होता है। कि आप बारह मास मतलब कि इसका मतलब प्रोडक्शन लेवल बहुत ही अच्छा होता है।
मक्का का उत्पादन आप सालों ले सकते हैं, कभी दिक्कत नहीं होगा।
हाँ, सालों भर ले सकते हैं, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा।
तो सर ये बताइए कि ये जो हाइड्रोपोनिक सिस्टम आपने हमारे भाइयों को बताया, हमारे किसान बंधु को बताया, तो हाइड्रोपोनिक का जो चारा है उसको खिलाने से क्या लाभ मिलेगा?
इसको खिलाने से सर जानवरों को बहुत लाभ मिलेगा, क्योंकि इसको खिलाने से होता है कि जानवर का जो है पाचन क्रिया बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, उनका इम्यूनिटी बहुत बूस्ट होता है और वो दूध में भी इंक्रीमेंट होता है जानवर के, और इससे दूध भी बढ़ता है।
इससे दूध भी बढ़ता है।
और जो हम लोग किसान, जो हमारे किसान भाइयों जो है वो खेत का जो चारा खिलाते हैं वो सिर्फ ऊपर से कट करके खिलाते हैं, और ये जो हमारा चारा हुआ ये फाइबर के साथ है।
यानी कि अगर जो भाई हमारे किसान खेत में लगाते हैं हरा चारा तो सिर्फ ऊपर वाला पोर्शन खिलाते हैं, लेकिन यहाँ पर अनाज भी है, हरा चारा भी है और यहाँ पर इसका जड़ जो है ये भी फाइबर के रूप में काम आता है।
हाँ, ऊपर वाला ही खिलाते हैं, यहाँ पे आपको फाइबर के, हाँ आप देख सकते हैं, हाँ बहुत ज़्यादा काम आता है।
तो एक और सवाल है सर इस पर कि ठीक है आपने बताया कि हरा चारा है, छोटे से रूम में हमारे किसान बंधु उगा सकते हैं, कम खर्च में मुर्गी पालन या बकरी पालन या तो फिर डेयरी फार्मिंग कर सकते हैं, तो फिर ये जो इसका जो उत्पादन का खर्च है वो कितना आता है?
इसका खर्च बहुत ही कम आता है, दो से तीन रुपये पर केजी इसका खर्च लगता है। और हाँ, मात्र दो से तीन रुपये।
मात्र दो से तीन रुपया।
जो हमारे किसान भाइयों जो सूखा चारा पहले से जो जानवरों को भूसा वगैरह खिलाते हैं उनका कॉस्ट आठ से नौ रुपये पड़ जाता है, पर इन इसका जो मेरा कॉस्ट है ये दो से तीन रुपये पर केजी के हिसाब से इसका कॉस्ट पड़ता है। इसमें एक ट्रे में हम लोग मक्का सिर्फ सवा से डेढ़ के जी हम लोग यूज़ करते हैं, जिसका खर्च हम लोग को तीस रुपये के करीब पड़ जाता है। उस हिसाब से ये तीन रुपये पर केजी के हिसाब से हमारा कॉस्ट पड़ता है। और जो हमारे किसान भाई वो सूखा चारा खिलाते हैं वो आठ से नौ रुपये पर केजी पड़ जाता है।
तो वो अपना फीडिंग कॉस्ट मतलब 20 परसेंट अगर कम करते हैं और ये हमारा हरा चारा खिलाते हैं तो उनसे उनका दूध का भी गुणवत्ता बढ़ता है और क्वालिटी क्वांटिटी दोनों बढ़ती है। दूध की क्वांटिटी कम से कम पर पर गाय एक से तीन के जी दूध उनका इंक्रीमेंट करता है।
तो ये जो सेटअप है सर, जो हमारे भाई अभी देख रहे हैं, कितने जानवरों के लिए पर्याप्त है?
ये जो सेटअप है तीन गाय के लिए और बीस बकरी के लिए मतलब ये पर्याप्त है।
पर्याप्त है, यानी कि आज के समय में जो शहर में बकरी पालन करना चाहते हो उनके लिए भी ये सेटअप काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है,
हाँ। हाँ, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है।
और डेयरी फार्मरों के लिए तो है ही।
हाँ, डेयरी फार्म के लिए भी है,
तो आज सर पटना में मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो पटना में एक से बढ़कर एक खटाल वाले हैं जहाँ पर तीस तीस चालीस चालीस गैया है, तो उनके लिए आपके पास सेटअप है कि नहीं?
उनके लिए भी सेटअप है हम लोग के पास। हम लोग ये तो 24 ट्रे का है, इसके बाद 32 ट्रे भी आता है, 48 ट्रे भी है, 96 ट्रे भी है।
तो,
जितना ऊपर जाए उतना सेटअप हम लोग के पास है।
तो आपके यहाँ से ये सेटअप परचेज करने का क्या तरीका है? कि आप सिर्फ परचेज करके उनको छोड़ देते हैं या तो फिर उनको ट्रेनिंग वगैरह या तो सेटअप वगैरह करके देते हैं?
नहीं नहीं, सेटअप हम लोग पूरा करके देते हैं, विद तीन दिन का हम लोग ट्रेनिंग भी देते हैं साथ में।
यानी कि जो आपके यहाँ से सेटअप लेंगे उनको तीन दिन का ट्रेनिंग भी देंगे और उनके घर पर जा कर के ये सेटअप भी लगाएंगे।
हाँ, तीन दिन का पूरा ट्रेनिंग। हाँ, घर पे जाके सेटअप भी लगाते हैं।
तो मिनिमम कितने पैसे से आपके यहाँ सेटअप की शुरुआत हो जाती है,
ये मिनिमम थर्टी थाउजेंड तीस हज़ार रुपये खर्च हो बैठते हैं इस सेटअप पे पूरा।
जीएसटी वगैरह मिला करके?
हाँ, जीएसटी वगैरह लगाकर।
यानी कि तीस हज़ार हमारे भाई के पास रहेगा तो इस तरह का सेटअप ले सकते हैं, और जितनी जैसी उनकी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से अपना एक्सटेंशन करते जाएंगे तो उस हिसाब से पैसा लगेगा ना।
हाँ, इस तरह का सेटअप आप ले सकते। हाँ, उस हिसाब से पैसा लगेगा। अगर इससे एक्सटेंड करते हैं तो पैसा थोड़ा बढ़ जाएगा। जैसे ये ब, ये ट्वेंटी फोर चौबीस ट्रे का है, अगर बत्तीस ट्रे वाले लेते हैं तो बढ़ जाता है, अड़तालीस ट्रे वाला लेते हैं तो थोड़ा और बढ़ जाएगा।
सर वो तो बात आपने ये घरेलू इस्तेमाल के लिए या तो छोटे स्तर पर जो फार्मिंग कर रहे हैं, लाइव स्टॉक का बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए है। अगर कोई भाई हमारे कमर्शियल रूप से हाइड्रोपोनिक चारा का उत्पादन करना चाहे तो आपने बताया था कि एक के जी हाइड्रोपोनिक चारा का अगर कोई उत्पादन करेंगे तो अढ़ाई से तीन रुपया का कॉस्ट गिरेगा। तो यहाँ पर आपने बताया कि 50 किलो एक दिन में उत्पादन वो कर सकते हैं इस सेटअप के द्वारा।
उत्पादन कर सकते हैं।
उससे भी आगे बड़ा बड़ा आपके पास सेटअप है, हाँ हर तरह का है आपके पास।
हाँ, इस सेटअप बड़ा सौ के जी, दो सौ के जी, पाँच सौ के जी, हज़ार। हाँ,
तो बेचेंगे कैसे और उसमें कितना उनको बचत हो सकता है?
इसका प्रोडक्शन लेवल जैसे पर केजी का तीन रुपये पड़ता है।
अच्छा
अगर पर ट्रे दस के जी भी आता है तो वो उनको तीस रुपये पड़ेगा।
अच्छा अच्छा,
ठीक है, वो छः रुपये के जी या छः से सात रुपये के जी बेच सकते हैं।
यानी कि सीधे डबल मुनाफा।
हाँ, सीधे डबल मुनाफा में वो बेच सकते हैं।
यानी कि अगर पचास किलो पर डे ये उत्पादन दे रहा है तो पचास किलो में डेढ़ सौ रुपया पर डे का।
हाँ, पर डे का उनको डेढ़ सौ। अगर पाँच सौ के जी का रहता है तो पर डे उनको जो है पाँच पंद्रह सौ रुपया का इनकम रहेगा। मंथली उनका पैंतालीस हज़ार रुपया का प्रॉफिट रहेगा।
आराम से पैंतालीस हज़ार कमा सकते हैं एक चारा बेच करके।
हाँ, एक चारा बेच करके।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत अच्छी जानकारी आपके द्वारा हमारे भाइयों को मिली। तो दोस्तों आपने सुना हाइड्रोपोनिक का संपूर्ण समाधान यहाँ पर मिलने वाला है आपको। हर तरह के सेटअप यहाँ पर उपलब्ध हैं और साथ ही आपको अगर इस सेटअप को आकर लेते हैं आप तो ट्रेनिंग के साथ ट्रेनिंग भी आपको फ्री में दी जाएगी और साथ ही जो सेटअप है वो भी आपके घर पर फ्री में, कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, निःशुल्क लगाया जाएगा। तो आज की जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।